नमस्कार दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जैसा कि आप फ्रेंड्स जानते हैं, आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में सब्जा सीड के बारे में, जो वज़न घटाने में सबसे ज़्यादा, हालांकि उसके और भी बहुत ज़्यादा चमत्कारिक फ़ायदे होते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा उसका जो फ़ायदा है वो वज़न घटाने में है, यानी कि वेट लूज़ करने में है। वेट लूज़ करना आज के टाइम में बहुत बड़ी चुनौती बना हुआ है सभी के साथ, इवन मेरे साथ भी था। अभी कुछ महीने पहले तक मेरा वेट भी 66 टू 67 चला गया था। फिर मैंने तीन से चार महीने में ही लगभग बिना किसी डाइटिंग के अपना वेट कम किया था 15 से 16 किलो, यानी कि मेरा वेट 49 केजी हो गया था, जो मैंने बहुत कम टाइम में किया था। तो एक और तरीका है जिससे और भी बहुत जल्दी वेट कम होता है, और वेट कम होने के साथ साथ आपकी जो बॉडी है वो बूस्टिंग पावर भी आपका बढ़ता है, मेटाबॉलिज्म भी बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। तो आप इस वीडियो को ध्यान से देखें, पूरा देखें और ज़रूर आपको फ़ायदा होगा, क्योंकि ये मैंने खुद अपने ऊपर किया हुआ है, मैंने ऐसे ही ये वीडियो नहीं बनाया है, मैंने अपने ऊपर किया हुआ है ये, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, क्योंकि वेट लूज़ करना इतना भी कठिन नहीं है। तो सब्जा सीड यानी कि chia seeds, इंग्लिश में chia seeds बोलते हैं, हिंदी में सब्जा सीड्स बोलते हैं। इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं, मार्केट या स्टोर्स में बहुत आसानी से उपलब्ध है। तो जैसा आप देख भी पा रहे होंगे, यहाँ मेरे पास हैं ये सब्जा सीड्स यानी कि chia seeds. ये दो तरह के होते हैं, एक ब्लैक आता है, एक थोड़ा सा ग्रे आता है, कोई भी ले सकते हैं। ये तुलसी के बीज ही होते हैं बेसिकली, लेकिन ये वो बीज नहीं होते हैं जिसकी हम पूजा करते हैं, जिस तुलसी की। ये एक दूसरी जो तुलसी होती है, हल्की मीठी होती है खाने में, उसे बबई तुलसी भी बोलते हैं, अलग-अलग नामों से अलग-अलग जगह पे जानते हैं। तो यहाँ मेरे पास हैं ये सब्जा सीड्स। ये बहुत ही ईजिली किसी भी मार्केट में, किसी भी स्टोर में अवेलेबल है। स्टोर थोड़ा सा अच्छा स्टोर होगा तो आपको ज़रूर मिल जाएंगे। ऑनलाइन भी अवेलेबल हैं, आप ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं। तो मैं सबसे पहले आपको बताती हूँ कि इसे यूज़ कैसे करना है, फिर मैं इसके आपको फ़ायदे भी बता दूंगी और किसे यूज़ करना है किसे नहीं यूज़ करना ये भी बता दूंगी। आपको लेना है एक ग्लास पानी, नॉर्मल वाटर है, गर्म भी नहीं ठंडा भी नहीं। एक ग्लास पानी में हम, देखिए क्वांटिटी आप देख लीजिए, बस इतना ही लेना है। इसमें हम सब्जा सीड्स डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। ये पाँच मिनट में ही भीग कर तैयार हो जाते हैं, बिल्कुल जेली फॉर्म में आ जाते हैं। लेकिन अभी हम इसे साइड पे रख देंगे। आप इसे क्या करें, सबसे पहले तो रात को भिगो दें अगर आपके पास टाइम नहीं है ज़्यादा और आप नहीं करना चाहते हैं, फिर भी आपको आलस है, तो आप इसे रात को भिगो दें। जैसे मैंने अभी बताया ऐसे ही भिगो दें। सुबह उठें, फ्रेश हो जाएं, खाली पेट ही आप इसको पी लें। अगर आपने कम पानी में इसको भिगोया है तो पहले इसके जो बीज हैं वो खा लें, इसके बाद में पानी पी लें, बीज को चबा के खा लें। ये खाने में इसका कोई टेस्ट नहीं होता है, लेकिन लगता है बहुत अच्छा। आप खाएंगे तो फालूदा वगैरह में बहुत इस्तेमाल होता है, बहुत सारी ड्रिंक्स में डालते हैं हम, यानी कि जो भी पीने के लिए बनाते हैं हम उसमें डालते हैं, मिल्क शेक वगैरह में डालते हैं। तो इसे आपको लेना है मॉर्निंग में, यानी कि सुबह खाली पेट। खाली पेट इसको लेने के बाद में आधे घंटे तक आपको कुछ भी नहीं खाना है। आधे से एक घंटे बाद आप ब्रेकफास्ट कीजिए इसको पीने के बाद में। इसके बाद आप रात को खाना खाने के आधा पौना घंटा बाद, यानी कि सोने से पहले आप इसे ले सकते हैं। ऐसे ही ये पाँच मिनट में रेडी हो जाता है। अभी आप देखेंगे आपके सामने ही ये रेडी हो जाएगा। जब तक मैं आपसे बात करूंगी ये एकदम जेली फॉर्म में आ जाएगा और ग्लास में एकदम अच्छे से भर जाएगा। तो इसके जो फ़ायदे हैं, सबसे पहली बात तो इसमें ओमेगा थ्री बहुत होता है, जो आप सभी जानते हो, जिस वजह से हम फ्लैक्स सीड और बादाम वगैरह भी खाते हैं। तो ये बहुत ही अच्छे से वज़न कम करता है और मेटाबॉलिज्म स्ट्रॉन्ग करता है। साथ ही साथ ये ब्लड शुगर भी कंट्रोल करने में मदद करता है। बालों और स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और इसे खाने का बस सही तरीका पता होना चाहिए आपको, जैसा मैंने अभी बताया ऐसे ही आपको खाना है। या फिर किसी भी स्वीट डिश में आप इसे डाल करके, किसी भी ड्रिंक्स में, जैसे आप मिल्क शेक वगैरह बनाते हैं उसमें आप डाल करके खा सकते हैं इनको। सलाद, सूप या फिर स्नैक्स में भी डाल के खाया जा सकता है। इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा होता है, जो कि फाइबर का काम रहता है हमारा पेट भरना। जो हमारे हमें जो थोड़ी थोड़ी देर में बहुत सारी भूख लगती है ना, जिसकी वजह से हमारा वेट कभी कंट्रोल में आता ही नहीं है, जो बार बार हमारा खाना खाने का मन करता है, तो ये उस चीज़ को भी बहुत कम करता है। इसे खाने से पेट काफ़ी देर तक आपको भरा भरा महसूस होगा और आपको लंबे टाइम तक भूख नहीं लगती है। और इसके साथ ही साथ जो बेली फैट होता है ना, पेट के नीचे जो हल्का सा नीचे की साइड में जो चर्बी होती है, उसे ये बहुत आसानी से कम करता है। इसकी जो ओमेगा थ्री जो फैटी एसिड्स होते हैं, जो हमारे जो गुड फैटी एसिड्स होते हैं हमारी हेल्थ के लिए, हमारी बॉडी में चाहिए होते हैं, वो इसमें बहुत ज़्यादा होते हैं, जिसका काम है फैट बर्न करना। और जो प्रेग्नेंट लेडीज़ हैं वो ना लें, जो बेबी को फीडिंग करा रही हैं वो भी ना लें। और ऐसे जो भी लोग हैं जिन्हें कुछ खास प्रॉब्लम्स हैं, वो ऐसा कुछ भी करें तो डॉक्टर से एक बार सलाह ज़रूर ले लें। तो अभी आप इसको देखिए, ये जेली फॉर्म में आने लगा है। इसे पाँच से दस मिनट लग जाएंगे। अभी दो तीन मिनट ही हुए हैं मुझे।
और आप इसमें देखिए, इसके, इसको और अच्छा बनाने के लिए इसमें जितना मैंने चिया सीड डाला था उतना ही इसमें दालचीनी का पाउडर डाल सकते हैं। दालचीनी आप सभी जानते हैं बहुत ही कमाल का फैट कटर है वो भी, क्योंकि मैंने दालचीनी का पाउडर बहुत इस्तेमाल किया है, मैंने भी पिया है इसको। और इसमें डाल सकते हैं एक चम्मच शहद। शहद भी स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है और हमारे फैट बर्निंग के लिए भी बहुत अच्छा है, बालों के लिए भी ओवरऑल बहुत अच्छा है। लेकिन जो शुगर वाले लोग हैं वो शहद ना डालें। दालचीनी से जिनको साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो भी लोग ना लें, नॉर्मल सभी लोग ले सकते हैं इसे। और अगर आप इसे पूरा 24 घंटे में चार बार लेते हैं तो आपका एक वीक में सात किलो तक या तीन से पाँच किलो तो यकीनन वेट कम हो जाएगा। लेकिन इसको पीने के साथ ही साथ आपको बाहर की कोई चीज़ नहीं खानी है, यानी कि घर पे भी पूरी पराठा तला हुआ, बहुत सारा मैदा या शक्कर, ये सारी चीज़ें आपको नहीं लेनी है, अवॉइड करनी है कम से कम। और एक बार में बहुत ज़्यादा खाना नहीं खाना है। जब भी आपको भूख लगती है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके खाएँ, दो-दो तीन-तीन घंटे में खाएँ, दो-दो रोटियाँ खाएँ। तो मुझे उम्मीद है कि इसमें कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है, बस सिंपल सा प्रोसेस है जो आपको करना है। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल बटन को दबाइएगा, नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी जब भी मैं वीडियो कोई अपलोड करूँगी। और यकीन मानिए मैंने भी अपना वेट लूज़ किया है, इसलिए मैंने आपके साथ में ये वीडियो शेयर किया है। तो आज का ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जो लोग भी वेट लूज़ करने की वजह से बहुत परेशान हैं, नहीं हो रहा है, तो आप ज़रूर ट्राई करके देखें। इतना सिंपल, इतना आसान है, कोई महक नहीं है, टेस्ट बहुत अच्छा लग, खाने में इसके बीज बहुत अच्छे लगते हैं। तो मैं चलती हूँ, फिर मिलूँगी आपको किसी अच्छी सी वीडियो के साथ में।